मैं आज आप लोगों को बताऊंगा कि निफ्टी में मंथली बेसिस पे किस तरह से आप पचास हज़ार से भी कम में आप ट्रेडिंग कर सकते हैं, वो भी काफ़ी सुरक्षित तरीके से। यहाँ पे मैं आज आप लोगों को बताऊं तो आज चल रहा है थर्टीन जून और मैं ले रहा हूँ नेक्स्ट मंथ, ताकि ये मंथली बेसिस का है। अभी तो ये बीच में आ चुका है जून का, जिस वजह से मैं नेक्स्ट मंथ ले रहा हूँ ताकि दिन ज़्यादा मिले। आप मंथ के शुरुआती में भी ये वाला स्ट्रेटेजी ले सकते हैं। यहाँ पे मैं अगर इस तरह से एग्जीक्यूट करूंगा तो ये फेल हो जाएगा, क्योंकि ये मार्केट ऑर्डर लेने नहीं देता है, ओनली ये जीरोधा का इशू है। तो इस तरह से आप मत लें। तो सबसे पहले ये आप देख ले, ये वाला जो यहाँ पे मैंने ले रखा हुआ है, यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं seventeen thousand eight hundred, seventeen thousand five hundred, ये दोनों को बाई करना है और नीचे दोनों को सेलिंग करना है। सबसे पहले इसे बाई कर ले लिमिट ऑर्डर पे। लिमिट ऑर्डर पे एक एक लॉट पे यहाँ पे आप इस तरह से बाइंग कर ले, इस तरह से लिमिट ऑर्डर जो भी होगा यहाँ पे आप बाइंग कर ले और उसे आप इस तरह से सेलिंग भी कर दे एक एक लॉट पे, जो इस तरह से आप लोगों को काफ़ी आसानी से ले देगा, उसमें कोई इशू नहीं होगा। तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं ये वाला, ये वाला जो है ये अलग है, यहाँ पे आप लोगों को घबराने का जरूरत नहीं है, यहाँ पे कोई भी प्रॉफिट लॉस है नहीं। तो यहाँ पे इस तरह से आप लोगों को नजर आ जाएगा। तो सबसे पहली बात यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूँ, ये मंथली बेसिस का है। यहाँ पे आप अगर चेक करेंगे ये मंथली बेसिस का है और मंथली बेसिस का यहाँ पे मैं अगर आप लोगों को बताऊँ, लाइव में आप लोगों को बता रहा हूँ ताकि आप लोगों को समझ आए। तो जिनको लगता है कि नहीं, यहाँ से यहाँ पे आप अगर चेक करेंगे ये रिस्क टू रिवार्ड आप चेक करें, तीन हज़ार लॉसेस और सत्रह हज़ार, यानी कि अगर मैं पंद्रह हज़ार भी लूँ तो तीन हज़ार के ऊपर पंद्रह हज़ार, वन इस टू फाइव का रेशियो है। साथ ही साथ यहाँ पे मैं आप लोगों को और एक चीज़ बता दूँ, जिनको लगता है कि निफ्टी एक महीने में 500 पॉइंट कम से कम मूव करता है, यहाँ पे आप अगर चेक करेंगे 18,700। अगर आपको लगता है कि नहीं निफ्टी 500 से 700 पॉइंट मूव करता है, तो यहाँ पे आप अगर चेक करेंगे, यहाँ पे मैं अगर 100 पे लाऊंगा तो ऑलमोस्ट 600 पॉइंट होता है। तो यहाँ पे आप अगर चेक करेंगे तो ऑलमोस्ट आप अगर एक्सपायरी डे में चेक करेंगे छः सौ में, यहाँ पे ऑलमोस्ट सत्रह हज़ार हो जाएगा। यहाँ पे आप लोगों को नजर आएगा एक्सपायरी डेट। तो अगर आपको लगता है कि निफ्टी 500 पॉइंट यहाँ पे मैं अगर 700 है और यहाँ पे 200 मैं लाता हूँ, तो यहाँ पे आप अगर चेक कर सकते हैं 12000 प्रॉफिट हो सकता है। तो अगर आपको लगता है, क्योंकि ये जुलाई का है, यहाँ पे आप अगर चेक करेंगे जुलाई का है और यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं अभी जून चल रहा है, यानी कि जुलाई का एक्सपायरी यहाँ पे होगा, ये यहाँ तक अगर लगता है कि 600 पॉइंट मूव करता है तभी ये आपके लिए स्ट्रेटेजी है। मोर देन वन मंथ में अगर 600 पॉइंट लगता है आप, अगर आपको निफ्टी मूव कर रहा है तभी ये आप आगे बढ़े। रिस्क टू रिवार्ड काफ़ी ज़्यादा है, जिस वजह से मैं आप लोगों को ये बता रहा हूँ। और ये मैं किस लिए बता रहा हूँ यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूँ। तो सबसे पहली बात यहाँ पे आप अगर चेक करेंगे, काफ़ी सारे लोग काफ़ी कुछ एनालिसिस करते हैं, जस्ट मैं आप लोगों को सिंपल वे में बता दे रहा हूँ। यहाँ से आप अगर चेक करेंगे निफ्टी यहाँ से यहाँ तक गया हुआ है, जो लोग ट्रेडिंग करते हैं उनको मालूम होगा, यहाँ से यहाँ तक आया हुआ है, यहाँ से यहाँ तक फिर से गया हुआ है। तो इसीलिए ये वाला स्ट्रेटेजी अगर आप करेंगे, देखो ऊपर साइड आपका तीन हजार ऑलमोस्ट आपका लॉसेस है और नीचे साइड आपका ऑलमोस्ट सत्रह हजार करीब प्रॉफिट है। और उसे भी अगर आपको घटाना है, मैं आगे जाके आपको बताता हूँ। तो ये एक सिंपल सा स्ट्रेटेजी है, आप उसे रख दें। बट यहाँ पे ये सवाल आता है, यहाँ पे जीरोधा वाले क्या करते हैं, यहाँ पे आप अगर दूर जाके लेंगे या फिर आउट ऑफ द मनी ज़्यादा जाएंगे, इन द मनी ज़्यादा जाएंगे, तो काफ़ी सारे इशू आ जाते हैं।
लेकिन अगर आप एम आई एस पे ले लेंगे, जिस तरह से मैं आपको लाइव दिखा रहा हूँ, ये कोई इस तरह से नहीं है कि मैं आपको छुपा रहा हूँ, लाइव लिया हुआ हूँ। तो यहाँ पे अभी आप अगर उसे कन्वर्ट कर देंगे, यहाँ पे आप अगर कन्वर्ट कर देंगे तो ये हो जाएगा। यहाँ पे आप अगर करेंगे ये नॉर्मल हो जाएगा। तो इस तरह से आप इसे कन्वर्ट कर ले। ये जीरोधा वाले के लिए मैं बोल रहा हूँ, जिनका दूसरा यहाँ पे मैं कन्वर्ट कर लेता हूँ, ये कन्वर्ट हो चुका है, यहाँ पे कोई इशू नहीं है। यहाँ पे अब ये नॉर्मल हो चुका है, आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो और ना ही इस एक्स्ट्रा चार्ज लगता है कि एम आई से नॉर्मल करेंगे कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लगता है। ये जीरोधा वाले के लिए है। और जो लोग ट्रेडिंग करते हैं दूसरे प्लेटफॉर्म पे, तो वो लोग नॉर्मली यहाँ पे जब बाइंग सेलिंग करेंगे, यहाँ पे पोजिशनल होगा, ओवरनाइट होगा, इस तरह से नॉर्मल ऑर्डर होगा, तो उस तरह से ही आप ले ले दूसरे ब्रोकर है तो। तो इस तरह से लेके आपको कैरी फॉरवर्ड कर लेना है। यहाँ पे आप चेक कर ले, अभी चल रहा है निफ्टी 18,700, यहाँ पे आप लोगों को नजर आ रहा होगा। और मैंने लिया हुआ है जो अभी जो पोजीशन चल रहा है, यहाँ पे मैं अगर आपको दिखाऊं, यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कितना पॉइंट दूर है, यहाँ पे आप कैलकुलेशन कर ले। तो 18,700 के मैंने 200 point out of the money जाके ये लिया हुआ है, सभी ये आउट ऑफ द मनी है। यहाँ पे आप अगर चेक करेंगे सभी आउट ऑफ द मनी है और पी साइड में है, यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं ये 18,500। और जो दूसरा मैंने बाइंग किया हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से बाइंग होता है और इस तरह से ये माइनस सेलिंग होता है। तो यहाँ पे आप अगर कैलकुलेशन करेंगे ऑलमोस्ट 900 पॉइंट दूर जाके ऑलमोस्ट बाइंग किया हुआ है। और यहाँ पे आप अगर चेक करेंगे, यहाँ पे ये 700 पॉइंट दूर सेलिंग एक है और एक है 600 पॉइंट। इस तरह से आपको कर लेना है, आपको नोट्स कर लेना है। तो यहाँ पे है नेक्स्ट डे, यहाँ पे आप देख सकते हैं सुबह सुबह है और ये है पोजीशन कल जो मैंने लिया हुआ है। काफ़ी सारे लोगों का मन में ये भी सवाल हो सकता है कि ये वाला एम आई एस से जो मैंने नॉर्मल किया हुआ है क्या वो कैरी फॉरवर्ड होता है। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, इसीलिए मैं आप लोगों को सब कुछ लाइव दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे ये अभी पोजीशन है, तो इसके लिए मैनेज का जो तरीका है वो अलग-अलग तरीका हो सकता है। तो यहाँ पे आज जो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, यहाँ पे मैं दो बाइंग कर लेता हूँ इस तरह से एम आई एस से। तो यहाँ पे एम आई एस से ये मैंने बाइंग किया हुआ है, इसे अभी चलने देते हैं। उसके बाद जो भी प्रॉफिट लॉस आएगा वो मैं आप लोगों को बताऊंगा आगे जाके। तो यहाँ पे आप समय भी देख सकते हैं, सब कुछ यहाँ पे है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने दो लिया हुआ है और ऑलमोस्ट मैंने आप चेक कर सकते हैं उन्नीस सौ, उन्नीस सौ रुपया मैंने प्रॉफिट कर लिया हुआ है जस्ट इसमें। तो देखो अलग-अलग तरीके होते हैं, अलग-अलग चीज़ें होते हैं, जिस वजह से ये जस्ट मैंने आप लोगों को एक बताया हुआ है कि इस तरह से मैंने अभी एंटर किया हुआ है। यहाँ पे आप समय भी देख सकते हैं। तो सब कुछ आपके सामने है, मैं कुछ इस तरह से नहीं है कि मैं आप लोगों को हाइड कर रहा हूँ, सब कुछ आपके सामने है, टाइम वगैरह सब कुछ। यहाँ पे मैंने अभी बाइंग किया हुआ है और सेलिंग किया हुआ है। तो और साथ ही साथ और एक मैं आप लोगों को दिखा दूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे ये वाला मैं एनालिसिस पे क्लिक करके आप लोगों को दिखा दूँ।
यहाँ पे इस तरह से यहाँ पे मैक्सिमम रिस्क इतना होगा, मैक्सिमम रिस्क इतना होगा और मैक्सिमम प्रॉफिट इतना होगा। अगर आपको लगता है कि नहीं मार्केट ऊपर जा सकता है, तब आप लोगों को ये वाला छोड़ देना है। सेम एज इट इज़ जुलाई का लेके यहाँ पे आप स्ट्राइक प्राइस देख सकते हैं, कैलकुलेशन कर लेना। मार्केट अभी चल रहा है कहाँ पे 18,700 पे, तो यहाँ पे ये चार स्ट्राइक प्राइस जिस तरह से मैंने पी पे लिया हुआ है, यहाँ पे आप चेक कर लेना। यहाँ पे 700 से यहाँ पे आप कैलकुलेशन कर ले, ये सी साइड पे है तो ये ऊपर साइड हो जाएगा। यहाँ पे मैंने अभी जो प्रॉफिट किया हुआ है 1900, ऑलमोस्ट आप मान सकते हो कि यहाँ से मेरा और कितना होगा 1900, और यहाँ पे मान लो 1000 और मैक्सिमम 1000। मार्केट अगर बर्बाद भी हो जाए तब भी मेरा 1000 का लॉस है इस स्ट्रेटेजी में, क्योंकि मैंने उन्नीस सौ रुपये यहाँ से प्रॉफिट कर लिया हुआ है। तो इस तरह से आप अगर इंटरडे बेसिस पे एक दो स्ट्रेटेजी कर लेंगे जो मैंने भी बताया हुआ है काफ़ी सारे चीज़, या फिर ये वाला भी आप कर सकते हैं, उसे आप छोड़ दें। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं फ्राइडे का इवनिंग है, आप लोगों को तो वीडियो कल मिलेगा। तो यहाँ पे जिस तरह से मैंने पोजीशन लिया हुआ है, यहाँ पे आप अगर चेक करेंगे जिस प्रोसेस से मैंने बताया हुआ है, यहाँ पे ये टॉप बना हुआ था, तो अभी ये ऑलमोस्ट उसके पास गया हुआ है। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं 18,800 के आसपास एटीएम है। तो जिस प्रोसेस से मैंने स्ट्राइक प्राइस आप लोगों को बताया हुआ है, अगर आपको पोजीशन लेना है तो एटीएम देख के जो भी मैंने आउट ऑफ द मनी जाके बताया हुआ है उस प्रोसेस से आपको लेना है। यहाँ पे मैं आप लोगों को क्लियर कर दूं, जस्ट एक एजम्पशन है कि इस तरह से हो सकता है, इसका मतलब ये नहीं कि इसका लाइन ये क्रॉस नहीं कर पाएगा। यहाँ पे जिस तरह से मैंने बताया हुआ है आप लोगों को कि ये नेक्स्ट मंथ का ये पोजीशन है। अगर आपको लगता है कि नहीं यहाँ से ये मार्केट घूम सकता है, नीचे आ सकता है, रिट्रेसमेंट कर सकता है कम से कम 500 पॉइंट, तब आप लोगों को ये वाला पोजीशन लेके रखना है। और ये वाला अभी के लिए नहीं है, इन फ्यूचर कहीं पे भी अगर आपको लगता है कि मार्केट नीचे आ सकता है, नीचे आके कम से कम 500 पॉइंट आ सकता है, तो ही ये पोजीशन लेना है। साथ ही साथ अगर आप मंथ के शुरुआती में है तो आप नेक्स्ट मंथ और करंट मंथ जो भी मैंने स्ट्राइक प्राइस डिफरेंस बताया हुआ है, चार स्ट्राइक प्राइस, उसे आप दोनों को कंपेयर करें। अगर आपको लगता है कि नहीं करंट मंथ पे ज़्यादा आप लोगों को कंफर्टेबल है, यहाँ पे आप अगर चेक करेंगे कि अच्छा ठीक है यहाँ पे कम रिस्क है, 2000 है, 1500 है, जो भी रिस्क है करंट मंथ पे, और आपको लगता है कि नहीं करंट मंथ पे ही 10 दिन में, 15 दिन में या करंट मंथ में जितने भी दिन बचे होंगे उतने दिन में ये 500 पॉइंट मूव कर सकता है, तो आपको करंट मंथ पे जाना है। और अगर आपको लगता है कि नहीं फर मंथ पे जाऊंगा तो सबसे अच्छा होगा, वहाँ पे रिस्क टू रिवार्ड भी अच्छा है, सब कुछ वहाँ पे दिन भी ज़्यादा है, सब कुछ मतलब वहाँ पे अच्छा है, तो आपको नेक्स्ट मंथ पे जाना है। काफ़ी कुछ चीज़ें हैं सीखने लायक। अगर आप इन डेप्थ ऑप्शन इंडेक्स सीखना चाहते हैं तो Stockan डॉट इन के ऑफिशियल वेबसाइट में आए या फिर डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा, यहाँ पे आके आप चेकआउट कर सकते हैं। ये 100% मनी बैक गारंटी के साथ है। जो जो मैं सिखाऊंगा वो अगर रियल मार्केट में काम ना करे तब आप अपना फीस के लिए क्लेम कर सकते हैं। यहाँ पे दिया गया है क्या क्या चीज़ आप लोगों को सीखने को मिलेगा। यहाँ पे आके एक बार जरूर ही विजिट करके चेक करें क्या क्या सीखने को मिलेगा, क्या क्या है इस वेबसाइट में, पूरे डिटेल से यहाँ पे मैंने बताया हुआ है। और अगर आपको कोई भी क्वेश्चन या फिर कोई क्वेरी से इस कोर्स से रिगार्डिंग तो इस नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं।